हाई गाईस वेलकम और वेलकम बाक टू माय चानल आज हम मनाने जारे वाइट सॉस पेगेटी स्पेगेटी सब यूज करते हैं तो मैंने सोचा मैं नूडल्स ट्राय करके देखती हूँ तो सबसे पहले आपको नूडल्स पॉयल कर लेने हैं जैसे नॉमली सब करते हैं बस आपको नूडल्स ब्रेक नहीं करने हैं और साथ में उसमें वन स्पून और आपको थोड़ा से सॉल्ट डाल लेने हैं फिर नूडल्स पॉयल करने के लिए रख दीजिए फिर अब हम वाइट सॉस इसकी बनाते हैं सबसे पहले आपको एक पैन और कढ़ाई में हाफ स्पू मेडा लीजिए और वो डालिए फिर इसे भी अच्छे से हिलाना कोई लंप्स नहीं होना चाहिए इसमें फिर आप देखेगे कि इसके क्रीमी सा टेक्श्चर फॉर्म हो गया है मैंने थोड़ा सा और मेडाट कियो कि मुझे कम लग रहा था फिर इसके बाद आप एक ग्लास मिल्क लेगे और वो धीरे धीरे डालेगे मतलब एक साथ में डाल देना धीरे धीरे डालना फिर इसको अच्छे से हिलाएगे और यह सारा प्रोसेस जो आपको मीडियम फ्लेम पर करना है फिर आपको इस प्लीज कॉंटिन्यूसली हिलाएगा वरना यह नीचे लगने लग तो आप देखें के 2-3 मिनिट पार इसमें बॉइल आने लग गए है फिर आप इसमें चिली फ्लेक्स आड़ कर दीजिए और और जो भी होप्स आपको पसंद है वो आड़ कर दीजिए फिर इसके बाद जो है आप सॉल्ट आड़ करना फिर आप 5-7 मिनिट पार देखोगे इस इसकी कंसिस्टेंसी ठिक होगे है तो मतलब आपकी सॉस आल्मोस्ट रेडे है अब इस पॉइंट पे आप अपनी बॉइल नूदल बहुत अराम से लाना वरणा आपकी नूदल प्रेक हो जाएगी अब मैं इसके बाद इसमें और ओरिगयानों की लीव्स टाल हुए क्विक उसका फ्लेवर अच्छा होता है तो वो डाली तो पस आपके 10 मिनिट के अंदर स्पेगेटी त्यार है वाइट सौच स्पेगेटी और नूडल्स अगर आपको रेसिप्री पसंद आई तो प्लीज सब्सक्राइब करिए मेरे चानल को बबाई नेक्स्ट वीडियो में मिलते है